हम गोरी नंदन श्री गणे सिकी कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं क्यूं सब देवों में सबसे पहले पूझे जाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हे गड़ पति जी महराज, मेरे मना दो बिगड़े काश कैसे जन्म हुआ गड़ पति का पहले तुमें बताएं, गोरा कच्छ में सिउगण तो जब तब आही जाएं एक दिन गोरा माता गई थी करने को अश्ना, गोली नंदी को रखना तुम गार पे अपना जाएं महलों के भीतर कोई भी आने ना पाएं, असनान ध्यान मेरा जब तक पूरा ना हो जाएं हात जोड कर नंदी ने कहां जैसा मा आदेश, लेकिन भोले नात आ गए करने को परवेश भोले नात को नंदी लेकिन रोक न पाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं क्यों सब दियों में सबसे पहले पूजे जाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हे गड़ पत्य जी महाराज, मेरे बना दो विगले काश हे गड़ पत्य जी महाराज, मेरे बना दो विगले काश गोरा ने कह नंदी से क्यों ना मानी मेरी बार बोले नंदी रोकू कैसे खुद है बोले ना मन में गवरा मा के तो है एक विचारा आया अपने उबटन से माने है पुतला एक बनाया मंत्र सक्ती से पुतले में फूख दिये है प्राण सुब मुहूरत में मा गौरा ने रखा गड़े सहना बोली मा के अज्याकारी बन कर तुम रहेना है मेरा विश्वास मेरा तुम मानों के कहना हात जोड वो मा गौरा कोसी सिनवाते हैं आवन कथा सुनाते हैं क्यों सब दियों में सब से पहले पूझे जाते हैं माव कथा सुनाते हैं हे गड़ पत जी महराज मेरे बना दो बिगड़े कार हे गड़ पत जी महराज मेरे बना दो बिगड़े कार फिर एक दिन गौरा मात आ गई करने को असना बिठा दिया गड़ पती बना कर पहरे पर दर्वान भोले नात फिर महलों में जाने को आते हैं बैठा कौन है वालक द्वार पे समझ न पाते हैं पूझा भोले नात ने कौन हो और कहां से आए अपना परचे गणपत ने भोले को दिया बताए करने लगे प्रवेस वो भी तर गणपत ने है रोका कहने लगे भोले क्यूं हमको तुमने है तोका हम खुद स्वामी गवरा के जब मरजी आते हैं पावन कथा सुनाते हैं क्यूं सब देयों में सबसे पहले पूझे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे गड़ पत्यजी महराज मेरे बना दो बिगड़े कार हे गड़ पत्यजी महराज मेरे बना दो बिगड़े कार बोले गड़ पत्य भोले को ये माता है आते जब तक नहीं कहे माता ना आप करें प्रवेश है विंती मेरी की वापिस आप लोट जाओ नंदी से कहने लग भोले इसको जरा हटाओ नंदी ने भी गड़ पति को है बार बार समझाया माने नहीं वो फिर नंदी ने बल पर योग दिखाया बड़े ही बलसाली है गड़ पति नंदी हारे हैं फिर तो स्यू गड़ उन्हें हटाने आगे सारे हैं सब मिल करके भी गड़ पति को हटा न पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं क्यों सब दियों में सब से पहले पूझे जाते हैं अल कथा सुनाते हैं ही गड़ पति जी महराज मेरे बना दो बिगड़े खात मेरे बना दो बिगड़े खात फिर तो बोले नात ने सब देवों को बुलाया था सारे ही देवों ने गड़ पति को समझाया था हटे नहीं जब द्वार से वो तो किया है बल पर यो पाँच सक्तियां इंद्र देव ने दी गड़ पति पेजो लेकिन पाँच सक्तियां भी कुछ काम ना आई थी लोट गई वो जब गड़ पति ने गड़ा चलाई थी फिर तो बोले नात कोन पे क्रोध हुआ भारी लेकर के तिरसूल आ गए स्वैम जटा धारी क्रोध में भर भोले अपना तिरसूल चलाते हैं पाँवन कथा सुनाते हैं क्यों सब देयों में सबसे पहले पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे गड़ पति जी महराज मेरे बना दो बिगड़ेकाज हे गड़ पति जी महराज मेरे बना दो बिगड़ेकाज वारिस फिर तिर सूल गर्तन हो गई थी न्यारी गौरा माने जब देखा तो रुदन किया भारी बोली की क्या किया आपने ये है भोले ना द्वार पाल ये बन के खड़ा था मान के मेरी बार लाल मेरे के दाल तुम्हें वापिस होंगे लोटाने रो रो करे बिला पुम गवरा बात नहीं वो माने कहने लग भोले गनेश का खंडित सीस हुआ पीट घुमा कर सोई हो जो बच्चे से हो उस बच्चे का सीस तो हम गड़ पति को लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं क्यों सब दियों में सबसे पहले पूझे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे गड़ पति जी महराज मेरे बना दो बिगड़े कार हे गड़ पति जी महराज मेरे बना दो बिगड़े कार स्यूगण तो फिर गौरा माने लेने सीस पठाए पीट गुमा सोई मा जिससे वो बालक न पाए खोज खोज वो हार गए छानी दिसा सभी एक हतनी आई नजर थी उन सब को तो तभी हतनी के बच्चे की गर्दन वो तो ले आए भोले नाथ ने वो गर्दन गर्दपति को है लगाए लगी जुगज की गर्दन वो जिन्दा हो जाते है सबसे पहले मत पिता को सीस जुकाते है इसलिए थो गजानन भी ये कहलाते हैं पावन कता सुनाते हैं क्यों सब दियों में सबसे पहले पूजे जाते हैं हम कता सुनाते हैं हे गर्दपति जी महराज मेरे बना दो बिगड़े काज हे गर्दपति जी महराज मेरे बना दो बिगड़े काज एक दिन कारतिक और गणेस में यूही चल गई बात हम दोनों के मात पिता गवरा और भोले नात कारतिक बोले मैं हूँ बड़ा और तुम छोटे हमसे फिर भी माने क्यों जाते हो उत्तम तुम सबसे पूछने इसी बात को वो ब्रह्मा के पास आए किम्तू उत्तर ब्रह्मा जी उन्हें ये ना दे पाए विष्णो जी सायद कर सकते इसका तो समधान बोले ब्रह्मा विष्णो जी को मुझसे ज्यादा ग्यान विष्णो जी की शरण में फिर तो दोनों आते हैं पावन कथा सुनाते हैं क्यों सब दियों में सबसे पहले पूझे जाते हैं अलकता सुनाते हैं हे गड़ पत जी महराज मेरे बना दो बिगड़े काच हे गड़ पत जी महराज मेरे बना दो बिगड़े काच विश्नु जी तो दोनों को ही उत्तम बतलाएं लेकिन उनके उत्तर ये सहमत ना हो पाएं बोले विश्नु बोले देंगे इसका सही उत्तर पूछो ये प्रस्न तुम तो उनसे ही जाकर दोनों लेकर प्रस्न यही बोले के पास आएं सुनकर प्रस्न ये बोले जी भी है मुस्काएं बोले इस ब्रह्मान्द का चक्कर उसे लगाना होगा उत्तम साबित करना है उसे पहले आना होगा अपने मयूर से ये सुनकर कार्ति कूड जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं क्यों सब दियों में सबसे पहले पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे गडपत जी महराज मेरे बना दो भिगडेकार हे गडपत जी महराज मेरे बना दो भिगडेकार उड़े जो कार्तिक तो गड़े से विवन में मुसकाएं मुसक से तो पीछा मोर का किया नहीं जाएं अपने गुत्ती बलका फिर तो है परियोग किया मात पिता का ही चक्कर गडपत ने लगा दिया आप कही चर्णों में मेरी सारी स्रिष्टी है कहने लगे भोले कि तुम्हारी दूर द्रिष्टी है लोट के जब करतिक आए तो देख के चकराएं कैसे मुझसे पहले ये ब्रह्मांट गुमाएं भोले जी फिर उनको किस्सा सभी बताते हैं पावन कता सुनाते हैं सब दियों में सबसे पहले पूजे जाते हैं हमका था सुनाते हैं हे गड़पत जी महराज मेरे बना दो बिगडेकाज हे गड़पत जी महराज मेरे बना दो बिगडेकाज मात पिता के चर्मों में ही होता है संसान कार्तिक ने भी मान लिया है गड़पत जी से हाँ भोले ने वरदान दिया उत्तम कहलाओगे सब देवों से पहले गड़े सिज पूजे जाओगे सब देवों ने गड़पत की बोली है जै जैकार इसलिए इनकी पहले पूजा करता संसार सद बुद्धी के मालक है गौरी नंदन ये गरेज सद सद बार नमन करता है तुमको फौजी सुरेज डियस पालिस कितने सेवक महिमा गाते हैं पामन कथा सुना दे हैं क्यों सब देवों में सब से पहले पूजे जाते हैं आओ कथा सुना दे हैं ही गड़ पत जी महराज मेरे बना दो बिगड़े कात ही गड़ पत जी महराज मेरे बना दो बिगड़े कात ही गड़ पत जी महराज मेरे बना दो बिगड़े कात ही गड़ पत जी महराज मेरे बना दो बिगड़े कात झाल